Park view city में अगर कोई मेंबर आज की डेट में इन्वेस्टमेंट करना चाहे तो उसके पास क्या ऑप्शंस हैं? नंबर वन, 8.5 मिलियन रुपीस का हिल स्टेट ब्लॉक का प्लॉट जिसकी कीमत बनती है तकरीबन पचासी लाख रुपए और उसको पर मरला कॉस्ट देखें तकरीबन आपकी सत्रह लाख पर मरला, मेरा ख्याल है थोड़ी ज़्यादा बनती है। सत्रह लाख पर मरला is lot of money for any individual जिसने अपना घर बनाना हो। अब जब कंस्ट्रक्शन कॉस्ट ऐड करेंगे तकरीबन आपका ढाई तीन करोड़ का जाके पाँच मरला का घर पड़ेगा, जो कि बहुत एक्सपेंसिव कॉस्ट बनती है डेफिनेटली। ये वो ब्लॉक है हिल स्टेट जिसकी ज़मीन पे अभी तक कोई एग्जिस्टेंस मौजूद नहीं है, फिजिकली ज़मीन पे मौजूद नहीं है। आने वाले दिनों में 2.5 इयर्स के टाइम में आप कंसिडर कर सकते हैं कि वो ब्लॉक ज़मीन पे एग्जिस्ट करेगा और उसकी एग्जिस्टेंस के साथ साथ उसकी जो डेवलपमेंट है वो भी मुकम्मल हो जाएगी। But on the contrary side Park View City Islamabad में आपको कुछ ऐसे ऑप्शंस भी मिलते हैं जो प्लॉट्स ज़मीन पे एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन आपको उस प्लॉट्स की कीमत भी अच्छी मिलती है, तकरीबन आठ से नौ लाख पर मरला, इन सम केसेस टेन लाख से ten point five lakh rupees पर मरला। और उन प्लॉट्स की ज़मीन पे एक्चुअल एग्जिस्टेंस आप फिजिकली आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि पार्क व्यू सिटी में दो ब्लॉक्स ऐसे हैं, जैसे ब्लॉक जे, जैसे ब्लॉक ओवरसीज़। ओवरसीज़ ब्लॉक और जे ब्लॉक में इस वक्त डेवलपमेंट है वो भरपूर पेस में जारी है और society की तरफ से एक्सपेक्टेड है कि अगले छः से आठ माह के अंदर इसका मुकम्मल पोजीशन हैंड ओवर कर दिया जाएगा। अब ऑन the contrary side अगर आप देखते हैं प्लॉट 8.5 मिलियन रुपीज़ का प्लॉट आप लेते हैं और आपको ढाई साल बाद पोजीशन मिलना है, एक तो आप कीमत ज़्यादा पे करेंगे नंबर वन, नंबर टू इस केस में आप कीमत भी कम पे करेंगे और आपको जो प्लॉट है वो ज़मीन पे एग्जिस्टेंट भी मिलेगा। तो इस लिहाज से पार्क व्यू सिटी की जो बेस्ट सूटेबल ऑप्शन बनती है उन मेंबर्स के लिए जो अक्सर मुझसे सवाल करते हैं, कॉल करते हैं और पूछते हैं कि पार्क व्यू सिटी में बेस्ट सूटेबल ऑप्शन प्राइस के मार्जिन पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा है। नो डाउट कि पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद इस वक्त जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है for living point of view, इससे बेटर ऑप्शन आपको डाउनटाउन इस्लामाबाद में नहीं मिलता। आप इसकी एग्जांपल ऐसे ले लें कि पार्क व्यू सिटी का distance from zero point is eighteen kilometres. On the contrary side आप डी एच ए टू का देख लें, आप बहरिया का देख लें, आप गुलबर्ग का देख लें, किसी और बी सेवनटीन का देख लें, तो आपको तमाम जो societies हैं वो शहर से जीरो पॉइंट से ऑलमोस्ट बीस, पच्चीस या तीस किलोमीटर के फासले पे नजर आती हैं। तो पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद जो है वो हाफ डिस्टेंस पे है और that too in a very good location, very serene environment कि यहाँ पे आप अगर घर बनाते हैं तो आपको जो 360 का व्यू मिलता है, यानी 360 डिग्री आपको जो व्यू मिलता है that is outstanding, क्योंकि यहाँ पे आपको चारों तरफ जो है वो हर तरफ एक अच्छी लैंडस्केपिंग नजर आती है, अच्छी एलिवेशन नजर आती है और अच्छी एलिवेशन के साथ साथ यहाँ पे फैमिली पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप रहना चाहते हैं तो आपको बहुत अच्छी लोकेशन मिलती है पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद में। अब पार्क व्यू सिटी इस्लामाबाद में जो अम्यूनिटीज़ हैं वो हर बंदे को ऑलरेडी पता है कि दुबई डाउनटाउन की तरफ पे यहाँ पे ऑलरेडी एक park view city downtown construct किया जा रहा है जो बिल्कुल दुबई की तर्ज पे होगा। वहाँ पे शानदार हर तरह की आउटलेट, हर तरह का ब्रांड आपको अवेलेबल होगा। अगर आप सरीन एनवायरनमेंट को देख रहे हैं तो आपको 360 डिग्री में अगर आप हर तरफ आपको हरियाली नजर आए, आपको जिस मरी का एनवायरनमेंट होता है, मरी को लोग प्रेफर क्यों करते हैं हिल स्टेशन के तौर पे, आप गर्मियों की छुट्टियां मनाने मरी, नथिया गली, एबटाबाद इस तरफ क्यों जाते हैं? रीज़न इज़ कि आपका जो एनवायरनमेंट है, जो आपकी सराउंडिंग है वो मैटर करती है। फॉर एग्जाम्पल कोई बंदा लाहौर में रहता है या फैसलाबाद में रहता है, वो बंदा हमेशा प्रेफर करता है कि वो छुट्टियों में डेफिनेटली मरी की तरफ या हिल स्टेशन की तरफ ट्रैवल करे। It could be Gilgit Baltistan, it could be Murree, it could be Nathia Gali, it could be any place. But Park View City में आपको 365 डेज साल का पूरा पूरा साल आपको वही सीरीन एनवायरनमेंट मिलता है और वो भी प्लॉट की कॉस्ट जो है वो बहुत ही रीजनेबल कॉस्ट के साथ। यानी park View City में Block J में अगर आप प्लॉट आज की डेट में लेते हैं तो आपको तकरीबन पैंतालीस से पचास लाख रुपए कैश का प्लॉट, जो पहली बुकिंग के प्लॉट थे वो नेट कैश पे हैं। उसके बाद जो बाद वाली बुकिंग थी सिक्सटी या फिफ्टी फाइव लाख वाली बुकिंग, वो आपको एवरेज जो है तकरीबन सेवेंटी या सिक्सटी परसेंट या एटी परसेंट पेड प्लॉट मिल जाएगा विद सम प्रॉफिट। आपको तकरीबन जाकर सिक्सटी से सिक्सटी फाइव की ब्रैकेट का प्लॉट पड़ता है और वो भी फिजिकली ज़मीन पे एग्जिस्ट हुआ प्लॉट। ऐसा नहीं है कि प्लॉट ने बाद में society कहेगी कि अभी हमने आपको प्लॉट भेज दिया, फाइल भेज दी है, उसके बाद हम लैंड प्रोक्योर करेंगे, लैंड प्रोक्योर करने के बाद उसका मैप तैयार किया जाएगा, मैप तैयार करने के बाद वहाँ पे मशीनरी मूव की जाएगी और काम स्टार्ट किया जाएगा। ऐसा नहीं है। अभी आपको जो स्ट्रीट्स नज़र आ रही हैं, जो मेन बुलेवर्ड्स नज़र आ रहे हैं, जो हॉर्टिकल्चर नज़र आ रहा है, जो बाकी आपको जितना काम होता है नज़र आ रहा है, ये सारा कुछ आज की डेट में आपको ज़मीन पे एग्जिस्टेड नज़र आता है। आपको अगर Park View City में ब्लॉक ए और ब्लॉक बी के रेट्स का पता है तो वहाँ पे आपको एवरेज रेट मिलता है तकरीबन सेवेंटी फाइव से लेकर एटी फाइव लाख रुपीज़ पाँच लाख का प्लॉट मिलता है ब्लॉक ए और ब्लॉक बी में। ब्लॉक ए और ब्लॉक बी के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे आपको Block J और ब्लॉक Overseas Block के प्रीमिसेस मिलती हैं, जो कि इंतहाई शानदार लोकेशन पे वाक़ है। इन जनरल अगर बात की जाए, वैसे मुझे Park View City में कैश के प्लॉट में सबसे ज़्यादा फेवरेट जो ब्लॉक बनता है वो ई ब्लॉक और एफ ब्लॉक है, because of their elevation. यानी कि अगर आप ई ब्लॉक या एफ ब्लॉक में खड़े हों या अपने घर में आपने बनाया हो तो आपको पूरे Park View City का ना सिर्फ Park View City का व्यू मिलता है बल्कि आपको इस्लामाबाद का व्यू मिलता है। शाम के वक्त पूरे इस्लामाबाद से मनाल में आप जाते हैं तो आपको पूरा इस्लामाबाद की लाइट्स नजर आती हैं। Same goes for E block and F block, वहाँ से भी आपको 360 व्यू मिलता है जो कि इंतहाई शानदार व्यू बनता है। लेकिन इन एनी केस अगर आप कम पैसों में वहाँ पे लेट से पचासी लाख या नब्बे लाख का प्लॉट है पाँच मरले का, और यहाँ पे प्लॉट जो है तकरीबन आपको पचास पचपन लाख का प्लॉट मिलता है, तो यहाँ जो प्लॉट बनता है आपको हाफ प्राइस में मिलता है, लेकिन ये कि ज़मीन पर डेवलप प्लॉट, पोजेशनेबल प्लॉट मिलता है और मैप पे बैलेटेड प्लॉट मिलता है। तो Park View City में इस वक्त की बेस्ट इन्वेस्टमेंट बनती है। Before going into the detail, सबसे पहले मैं आपको गूगल अर्थ लोकेशन में मैप एक्सप्लेन कर दूँ, उसके बाद मैं वीडियो में आगे जाकर तमाम चीज़ें डिटेल्स एक्सप्लेन कर दूंगा। Park View City Islamabad की जो गूगल अर्थ की लोकेशन है वो देख सकते हैं। ये Park View City का डाउनटाउन बनता है, जहाँ पे तमाम हाई राइज कमर्शियल, जिस तरह मैंने वीडियो में रेफरेंस दिया था कि दुबई डाउनटाउन की तरफ पे यहाँ भी एक डाउनटाउन तैयार किया जा रहा है, जहाँ पे कमर्शियल हाई राइज होंगी और सेंटर में फाउंटेन्स होंगी, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा नया कॉन्सेप्ट है पाकिस्तान के लिहाज से। अब बात करें जिस सेक्टर के हवाले से आज की वीडियो है, वो सेक्टर बनता है सेक्टर जे। ये लोकेट करता है right in front of sector A and sector B. अब सेक्टर ए और सेक्टर बी में मैं सेपरेटली वीडियो बना, बना दूंगा बाद में कि वहाँ पे रेट्स अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो सेक्टर ए और सेक्टर बी में जो आपको एवरेज रेट्स मिलते हैं that is 8.5 million to 9.5 million rupees पाँच मरला का प्लॉट। और यहाँ पे ऑपोजिट साइड पे आपको right in front of sector A and sector B, यानी ये सेक्टर ए है, ये ऑपोजिट साइड पे सेक्टर जे बनता है, और ये सेक्टर बी के ऑपोजिट साइड पे, यानी ये गेट है एक Park View City का जो नया गेट कंस्ट्रक्ट हो रहा है, जो वीडियो ने देख भी लिया आपने, और दूसरा जो प्रीवियस गेट बना हुआ है Park View City का, सॉरी ये प्रीवियस गेट है एंड ये न्यू गेट कंस्ट्रक्ट हो रहा है यहाँ पे। अब दोनों गेट्स के अगर आप रेफरेंस पॉइंट को कोट करते हैं तो दोनों ऑपोजिट साइड पे देखें, यानी कि एक गली के उस तरफ है और एक गली के इस तरफ है, यहाँ पे रेट जो है वो तकरीबन पचासी लाख रुपया है पाँच मरला का कैश पे, और यहाँ पे जो रेट है वो तकरीबन आपको पचपन से साठ लाख रुपए कैश का प्लॉट मिलता है। रीज़न इज़ कि यहाँ पे जितने प्लॉट्स हैं वो तमाम प्लॉट्स पोजेशनेबल हैं और यहाँ पे जो पोजेशन है वो अगले चार से छः माह में मेंबर्स को हैंड ओवर हो जाएगा। अभी यहाँ पे डेवलपमेंट आपने फिजिकली देख लिया डेवलपमेंट किस तरह से हो रही है, और आने वाले दिनों में तकरीबन चार से छः माह के अंदर अंदर यहाँ पर डेवलपमेंट मुकम्मल हो जाएगी। अब अगर बात करें कि Block J से हम डाउनटाउन का डिस्टेंस वो कितना बनता है एंड ओवरऑल जो Block J में बाकी चीज़ें हैं वो मैं वीडियो में साथ साथ एक्सप्लेन करता जाऊँगा। ये Block J का एंट्री पॉइंट है और एंट्री पॉइंट से लेट से आप डाउनटाउन की तरफ ट्रैवल करते हैं। ये ब्लॉक डाउनटाउन से तकरीबन हार्डली जो डिस्टेंस बनता है दैट इज़, मैं एग्जैक्ट एक्यूरेट डिस्टेंस नोट कर देता हूँ। अगर डाउनटाउन से डिस्टेंस आप देखते हैं वन पॉइंट सेवन नाइन किलोमीटर का डिस्टेंस है, दैट इज़ नथिंग। आप पैदल वॉक करके यहाँ पे जा सकते हैं। तो कमर्शियल जो मरकज़ है उससे भी लोकेटेड है, ईजी एक्सेस के साथ है। ये Block J की लोकेशन होगी और Block J की लोकेशन से आप ईजिली ऑपोजिट साइड पर अगर ट्रैवल करें, यानी मैं सिर्फ ऑपोजिट साइड का डिस्टेंस काउंट करूँ, यानी ये Block J है और ये ब्लॉक ए है, तो हार्डली टू हंड्रेड मीटर्स का डिस्टेंस बनता है आपको अपोजिट साइड पे, जहाँ पे पचासी लाख का प्लॉट है और यहाँ पे पीछे जाके देखें तो पचपन से साठ लाख का प्लॉट बनता है। तो ये रीज़न है कि Block J में इस वक्त इन्वेस्टमेंट अगर आप करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा खातर खा रिटर्न। आप सिर्फ इस चीज़ में मत जाएं कि मार्केट में इस वक्त जो इन्वेंट्री है वो इंस्टॉलमेंट अवेलेबल है। जहाँ पे आपने इंस्टॉलमेंट पे प्लॉट लेना है तो आपको तकरीबन ट्वेंटी फाइव परसेंट डाउन पेमेंट देनी पड़ेगी। इन दिस केस लेट से आपको डाउन पेमेंट देनी पड़ती है पच्चीस लाख, छब्बीस लाख या तीस लाख डाउन पेमेंट देनी पड़ती है। तो उससे बहुत ज़्यादा बेटर ऑप्शन जो बनता है उसमें पच्चीस लाख ऐड कर लें तो यहाँ पर आप कैश का प्लॉट ले सकते हैं। जब आपको पता होगा आपको प्लॉट ऑल ड्यूज क्लियर है, उस प्लॉट में कोई एक्स्ट्रा चार्जेस आपने पे नहीं करने। लेट सपोज आपका प्लॉट कॉर्नर है, पार्क फेस है, तो जिस भी मेंबर के नाम पे प्लॉट होगा डेफिनेटली उससे प्लॉट के सारे चार्जेस जो वो पे हुए होंगे। तो पचपन से साठ लाख की ब्रैकेट में अगर आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है तो बहुत फीजिबल ऑप्शन है। मैंने वीडियो में एक और पॉइंट रेज किया था, मैंने कहा था कि मुझे पर्सनली तौर पर block F and block E बहुत ज़्यादा पसंद है। उसकी रीज़न ये है, मैं इवन तो ब्लॉक एफ और ब्लॉक ई का जो मैप है मैं ऑन कर देता हूँ कि ब्लॉक एफ में और ब्लॉक ई में जो प्लॉट्स हैं वो तमाम के तमाम प्लॉट्स जो हैं वो बहुत अच्छी एलिवेशन के साथ हैं। यानी कि लेट सपोज आपका यहाँ पे प्लॉट है तो आप अगर एलिवेशन देखना चाहते हैं तो मैं आपका एलिवेशन भी साथ एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ से आपको जो एलिवेशन मिलती है वो बहुत टॉप की एलिवेशन मिलती है। यानी कि आपको ये डाउनटाउन है नीचे, जहाँ पे नीचे हाई राइज कमर्शियल वगैरह बनने हैं, सारा कुछ इस तरह की चीज़ें बननी है। तो आप यहाँ से एलिवेशन देख लें कि ये ब्लॉक एफ और ब्लॉक ई से बिल्कुल आपको विजिबल, ये जितने प्लाजे बनने हैं बनने के बाद इनको इतनी हाइट मिलेगी जितनी हाइट पे ऑलरेडी प्लॉट लोकेटेड है। तो प्लॉट की हाइट में थर्टी एट फीट ऐड कर लें as per the bylaws of C D A। ये जोन फोर का प्रोजेक्ट है, कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी जोन फोर का और सी डी ए अप्रूव्ड प्रोजेक्ट है। तो यहाँ से जितना आप व्यू आपको मिलते हैं वो इंतहाई शानदार व्यू बनेगा। तो यहाँ पे एट पॉइंट फाइव मिलियन रुपीज़ का प्लॉट वर्थ करता है। अब हिल स्टेट जो उसका प्लॉट जो फ्यूचर में जाके लॉन्च होगा तो उसकी सेंस नहीं बनती एट पॉइंट फाइव मिलियन की, फ्यूचर में जाके यानी कि डिलीवर होगा, वो जहाँ पे डिलीवर होता है लेकिन अभी फॉर द टाइमिंग एग्जिस्ट नहीं करता। हम सिर्फ कंसिडर कर रहे हैं वो ऑप्शन जो ज़मीन पे एग्जिस्ट करते हैं। ऑन दी अदर साइड अगर आप देखें ब्लॉक ई की लोकेशन को, तो ब्लॉक ई की लोकेशन जो है वो भी बिल्कुल ब्लॉक एफ की तरह यहाँ पे ब्लॉक एफ की तरह सारे टेरेसेस प्लॉट हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा एलिवेटेड प्लॉट्स हैं, तो इस लिहाज से ब्लॉक एफ और ई को बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलता है। इवन तो यहाँ पे ब्लॉक ई में जो society प्लॉट सेल कर रही है that is around five crore rupees, जो ये वाले प्लॉट्स हैं ये वाले, और जो front back open terraces plot है ये वाले प्लॉट society छः करोड़ का सेल कर रही है और मार्केट में आपको तकरीबन ये तीन सवा तीन या साढ़े तीन की ब्रैकेट का कैश में मिल जाता है। तो ये प्लॉट्स जो हैं वो रीजनेबल बनते हैं अगर आप कैश की प्रोडक्ट बाय करते हैं, क्योंकि park view city में अगर आप इंस्टॉलमेंट पे आज बाय करते हैं तो आपके पास जो ऑप्शन है बड़े लिमिटेड है, यानी आपने वही प्लॉट बाय करना है जो society की तरफ से ऑफर किया जा रहा है या डीलर्स को जिस पर कमीशन मिल रहा है वही प्लॉट आपको डीलर पिच करेगा। लेकिन एक्चुअल ऑन ग्राउंड रियलिटी को देखें तो आपके पास, मैं park view city का रेगुलर उस तरह से काम नहीं करता जिस तरह मैं कैपिटल स्मार्ट ही करता हूँ डेफिनेटली, लेकिन park view city में मैं आपको जो ऑप्शन डेफिनेटली रेफर करूँगा वो ऑप्शन वो होंगे जो आपकी सूटेबिलिटी के लिहाज से, बजट के लिहाज से एंड ओवरऑल आपकी फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से, लेट से आप उसको end user point of view से कंसिडर करते हैं, उस लिहाज से काफ़ी सूटेबल होंगे। तो ब्लॉक ई और ब्लॉक एफ कैश पे और ब्लॉक जे और ब्लॉक ओवरसीज़, ये कैश के प्लॉट इंतहाई रीजनेबल प्लॉट्स बनते हैं अगर आप park view city में प्लॉट लेने को कंसिडर कर रहे हैं। Again back to real time footage, इस वक्त स्क्रीन पे दोबारा आप park view city block J की फुटेज देख सकते हैं। ब्लॉक जे के बिल्कुल अपोजिट साइड पे, जिस तरह मैंने वीडियो में एक्सप्लेन किया है पहले स्टार्ट में कि अपोजिट साइड पे ब्लॉक ए बनता है, ब्लॉक ए और ब्लॉक बी बनता है, जहाँ पे इस वक्त जो है सारी की सारी इन्वेंट्री वो सिर्फ कैश पे अवेलेबल है और रीसेल में अवेलेबल है, फ्रेश इन्वेंट्री वहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो ये ऑप्शंस हैं जो कंसिडर करने चाहिए अगर आप सीरियसली कंसिडर कर रहे हैं कि आप इस्लामाबाद में अपना घर बनाएं और थ्री सिक्सटी आपको थ्री सिक्सटी डिग्री आपको इंतहाई शानदार एलिवेशन मिले, जिस तरह के हिल स्टेशन की एलिवेशन होती है, जिस तरह पंजाब के लोग ट्रैवल करते हैं मरी के लिए, नथिया के लिए, एबटाबाद के लिए, तो यहाँ पे आप हॉलीडे होम भी बना सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे परमानेंट रेजिडेंसी के लिए भी इसको चूज़ कर सकते हैं, because downtown Islamabad से सबसे नियरेस्ट प्रोजेक्ट जो है वो park view city बनता है। So viewers this was it from today. अगर आपको park view city islamabad में बुकिंग के हवाले से या रीसेल के हवाले से कोई मालूमात चाहिए हो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।